नमस्कार दोस्तों, आज की इस video में हम बात करेंगे tennis elbow pain के बारे में। अगर आपके कोहनियों में दर्द है और कोहनियों के बाहर की तरफ इस तरफ अगर दर्द है तो बहुत चांस है कि आपको tennis elbow हो गया है। मगर आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं इस video में आपको कुछ बेहतरीन exercises और टिप्स बताने वाला हूं जिससे आप इससे पूरी तरह से आप मुक्ति पा सकते हैं। तो बने रहिए हमारे video के साथ। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बगल में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें, ताकि जो भी नए video में डालूंगा आपको नोटिफिकेशन जाएगा और आप हमारे video को कभी भी मिस नहीं करेंगे। दोस्तों, कोहनी में दर्द का एक सबसे मुख्य कारण है tennis elbow. अगर आपके कोहनी के बाहर की तरफ इस तरफ अगर दर्द होता है, अगर आपको गाड़ी चलाने में दर्द होती है, अगर आप गाड़ी का एक्सीलेटर को इस तरह से घुमाते हैं उसमें दर्द होता है, अगर आप नहाते समय मग का पानी को ठीक से पकड़ नहीं पाते, एक पानी का बोतल पकड़ने में भी दिक्कत होता है, या फिर आपको खाना पकाते वक्त या स्क्रू ड्राइवर घुमाते वक्त अगर दिक्कत होता है, तो बहुत चांस है कि ये tennis elbow का पेन है। दोस्तों, होता ये है कि हमारे कोहनी के बाहर की तरफ ये मसल्स जो है निकलता है और एक्सटेंसर्स ग्रुप ऑफ मसल्स निकलता है, जिसमें 5 मसल्स आते हैं और पांचों मसल्स एक पर्टिकुलर पॉइंट से ओरिजिनेट होता है, निकलता है और वह स्प्रेड होकर के हमारे हाथों के ऊपरी हिस्सों में जाता है। तो उस पॉइंट में जहाँ से वो ओरिजिनेट हो रहा है उस पॉइंट में कभी कभी क्या होता है कि समय के साथ धीरे धीरे स्वेलिंग पैदा हो जाता है। स्वेलिंग के साथ साथ धीरे धीरे माइक्रो इंजरी की वजह से वहाँ पे धीरे धीरे पेन होना स्टार्ट हो जाता है। इसी वजह से वहाँ पे दर्द होता है और जिसको हम लोग tennis elbow के नाम से जानते हैं। मगर आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये कुछ सिंपल exercises और टिप्स से ये ठीक हो सकता है। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं। मान लीजिए आपको बहुत ज़्यादा दर्द है, इतना बहुत ज़्यादा दर्द है, तो उस समय में मैं आपको एक्सरसाइज रिकमेंड नहीं करूँगा। उस समय में आपका मेन एम होना चाहिए दर्द को किसी तरह से कम करना। वो आप कैसे कर सकते हैं? सबसे पहले कोई भी एक बढ़िया सा मलहम ले ले, दर्द का मलहम, उसको इस तरफ लगाएं, आराम से, मालिश ना करें, केवल उसको अप्लाई करें आराम से धीरे धीरे। उसके बाद 10 मिनट तक उसको छोड़ दें बॉडी को एब्जॉर्ब करने के लिए। 10 मिनट के बाद आप उसमें गर्म सेक दें। गर्म सेक आपको जैसे इच्छा, इलेक्ट्रिक हीटिंग पैड या फिर आप infrared lamp या फिर आप वेट हीटिंग जैसे कि तौलिया को गर्म पानी में डुबोना फिर निचोड़ना फिर रखना, ये तीनों तरीकों में से कोई भी तरीका आप अपना सकते हैं। तो इससे आपका दर्द धीरे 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 कम होगा। उसके बाद और एक टिप्स है tennis elbow band का इस्तेमाल। जब आपका बहुत ज़्यादा दर्द है उस समय में आप क्या करेंगे कि tennis elbow एक बाज़ार में मिलता है, या फिर आप ख़रीदना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप tennis elbow band खरीद सकते हैं। tennis elbow band को आपको यहाँ पे लगाना है और उसे काम करते समय, जैसे कि गाड़ी चलाते समय, अगर आप महिलाएं हैं तो किचन में काम करते समय अपना प्रोफेशन भी में काम करते समय आप इसे हमेशा प्रयोग करना है जब तक आपका दर्द पूरी तरह से ख़त्म ना हो जाए। एक बार आपका दर्द कम हो जाए उसके बाद हम अगले टिप्स में जाएंगे। उसका अगला टिप्स है सेल्फ मसाज। सेल्फ मसाज भी काफ़ी आसान है। आपको करना यह है कि आप अपने अंगूठे से जहाँ पे पेन है, जहाँ ज़्यादा दर्द है, उस एरिया को आप खोजें, आप अपने उंगलियों का इस्तेमाल करें और उस पर्टिकुलर पॉइंट को खोजें। जब आपको वो पर्टिकुलर पॉइंट मिल जाएगा फिर वहाँ पे आप इस तरह से ऊपर नीचे की तरफ इस तरह से आप धीरे धीरे दबाएं और ऊपर नीचे इस तरह से मालिश करें, ठीक है। इससे क्या होगा कि वहाँ पे जो स्टिफनेस हुआ है, स्वेलिंग हुआ है, वो धीरे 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 कम होगा। याद रखें, आप अपने उंगलियों का इस्तेमाल करें और जहाँ पे पॉइंट है, टेंडर पॉइंट है, वहाँ पे रखें, हल्का सा प्रेस करें। प्रेस करने के बाद फिर ऊपर नीचे इस तरह से मूव करें, ठीक है। उसके बाद तीसरा है स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज। स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज कभी कभी यहाँ पे टाइटनेस हो जाता है तो स्ट्रेचिंग बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आपको अपना हाथ इस तरह से सामने की तरफ रखना है, दूसरा हाथ लेना है और आप इस तरह से अपने हाथों को इस तरह से यहाँ इसको प्रेस करना है। अगर मैं आपको साइड व्यू में दिखाऊं तो इस तरह से आप रखेंगे और फिर आप इस तरह से इसको प्रेस करेंगे, ठीक है। तीसरा इस एक्सरसाइज है बॉल स्क्वीजिंग एक्सरसाइज। आप कोई भी नरम बॉल ले लें, बाज़ार में आपको सॉफ्ट स्पॉन्ज बॉल भी मिलता है, या फिर आप ये बॉल जो है, ये रबर का जेल बॉल है, ये भी आप ख़रीद सकते हैं और इसको आप इस तरह से प्रेस करें, स्क्वीज़ करें, जितना हो सके आप इसको स्क्वीज़ करें, ठीक है। और जितना हो सके आप करेंगे, इससे क्या होगा कि आपका यहाँ की मांसपेशियाँ मजबूत होगी। उसके चौथा एक्सरसाइज है, इसमें आपको 1 या 1.5 किलो का डंबल इस्तेमाल करना है और फिर आपको इस तरह से उठाना है। अगर आप देख पा रहे हैं तो मैं अपने हाथों को इस तरह से ना रख करके इस तरह से मैं रखा हूँ और इस तरह से डंबल्स को करना है। और ध्यान रहे, ये एक्सरसाइज आप उस समय में करेंगे जब आपका दर्द, जो सीवियर पेन है, जो अक्यूट पेन है, वो कम हो गया हो। इस तरह से आप एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है। tennis elbow pain के साथ साथ कभी कभी हमारे कंधों में भी दर्द हो जाता है। कभी कभी हमारा कंधा जाम हो जाता है, जिससे हमें कंघी करने में दिक्कत होता है, कपड़े पहनने में दिक्कत होता है। इस पर मैंने पहले से video बनाया है, आप यहाँ जाके देख सकते हैं। और अगर आपको ये video पसंद आया तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching friends, bye bye.